तो सबसे पहले आपको बता दूं, sameer wankhede जी के ऊपर मैं बात करना चाहूंगा। तो sameer wankhede जी के ऊपर एफ I R हो चुकी है। F I R registered against Sameer Wankhede for allegedly providing false information to obtain liquor licence. तो क्या सीन है, आपको बहुत अच्छे से पता है कि sameer wankhede जी के पीछे nawab malik हाथ धोके पड़े थे, राइट। इनकी गलती क्या थी, मैं एक्चुअल में आपको बताऊं, इनकी गलती ये थी कि इन्होंने दाऊद इब्राहिम की पूरी जो गैंग चल रहे थे, sameer wankhede जी ने उनका खात्मा करना शुरू कर दिया था। इस अकेले व्यक्ति ने अपनी टीम के साथ दाऊद इब्राहिम की कितनी फैक्ट्रियां बंद करी है, उनके ऊपर बुलडोजर चढ़ाए हैं। और इतना ही नहीं, ये जो बॉलीवुड के ए लिस्टर्स है, जो अपने आप को क्या समझते हैं, ये जो बॉलीवुड के लिए पैडलिंग करते हैं, ये एक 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 पैडलर्स, सबको गिरफ्तार किया है। और आर्यन खान तो आपको रिसेंटली पता ही होगा, बट आर्यन खान मेन कड़ी नहीं है, मेन कड़ी तो इनके दाऊद है। जो दाऊद चाचा इनके विदेश में बैठते हैं, दाऊद साहेब, वही है इस बॉलीवुड की मेन कड़ी, जिसके कारण ये राजनेता और ये बॉलीवुड वाले सुलग गए, एकदम इनके पीछे से आग लग चुकी थी। और sameer wankhede जी के पीछे निकल के आए। अब अब सुनिए वाक्या क्या है, sameer wankhede जी के पास लाइसेंस है, ठीक है, लिकर लाइसेंस है इनके नाम पे, जो इनका एक होटल चलता है जिसके अंदर बार है जहां पे शराब दी जाती है, जिसके मैं बिल्कुल विरोध में हूँ, ठीक है। आप ये मत सोचिए मैं शराब के और इसके लिकर के समर्थन में हूं, नहीं, मैं नशे के बिल्कुल विरोध में हूं। लेकिन पॉइंट यहाँ पे क्या है, ये गंदी राजनीति को मैं आपको समझाना चाह रहा हूं कि कैसे sameer wankhede जी जो एक ईमानदारी से अच्छा कार्य कर रहे थे, तो कैसे उनको अटैक किया जा रहा है। तो बात आ रही है छियानवे की, मतलब बहुत से लोग तो शायद पैदा भी नहीं हुए होंगे, ये तब की बात हो रही है। तो उस टाइम पे इनको लाइसेंस दिया गया, तो उस टाइम पे माइनर थे, ठीक है, इनकी एज जो थी लाइसेंस लेने की वो वैलिड नहीं थी, तो माइनर में इनको दे दिया गया उस समय में छियानवे में। लेकिन इतने समय निकल गए, इतने वर्ष निकल गए, sameer wankhede जी ऐसा तो है नहीं आज आज ड्यूटी ज्वाइन किए थे, यानी कि इस वर्ष ही उन्होंने कोई ड्यूटी ज्वाइन की, इससे पहले तो वो सरकारी विभाग में थे ही नहीं, ऐसा भी कुछ नहीं है। और ऐसा भी कुछ नहीं है कि आप चार पांच साल पूर्व कोई इलीगल लाइसेंस की बात कर रहे हो, आप तो छियानवे की बात कर रहे हो। तो यानी कि आप एक पर्सनल वेंडेटा के अंतर्गत चल रहे हो, जहां पे आप ही की सरकार, आप ही की पुलिस दाऊद इब्राहिम के गुर्गों के जो ये पूरे घर हैं, फैक्ट्रियां हैं, ये चल रही थी, इसका खात्मा नहीं कर सकते। और एक व्यक्ति जब वो करने निकल गया तो अब उस व्यक्ति की ये गलती पकड़ने निकल गए छियानवे की, जो भी भाई माइनर था इसकी तो होगी नहीं, इसके माता पिता, मतलब sameer wankhede जी के माता पिता के द्वारा वो लाइसेंस लिया गया, जो भी सीन है, लेकिन आप sameer wankhede को उसके लिए टारगेट कर रहे हो जो छियानवे में जब वो माइनर थे, आप समझिए, ठीक है। तो यहां पे ये खेल चल रहा है, यहां पे अघाड़ी सरकार, महाराष्ट्र सरकार ये खेल चल रही है, sameer wankhede जी को टारगेट कर रही है। तो एफ आई आर ये सारी चीजें भाई महाराष्ट्र में होगी, मुंबई में होगी, तो आप समझ लो कोई बड़ी बात नहीं है। यहां पे क्लियरली टारगेट किया जा रहा है, ठीक है। क्लियरली sameer wankhede जी के पीछे ये लोग मुंह उठा के हाथ धो के पड़ चुके हैं, ठीक है ना। शर्म आनी चाहिए सरकार को, राइट।